हाई योडिवाण मैं हो रितोव विर्चल में आप सभी का बहुत बहुत सफागत है जी स्पोर्ट के बारे में आज हम बात करेंगे जी स्पोर्ट पे बहुत सारी रिसर्च हुई है इविन आज भी हो रही है और आज का तो सवाल है वो ये है कि क्या सारी ओर्तों को G-spot होती है बहुत सारे फीमेल खुद आज तक इसको नोटिस नहीं कर पाए है बहुत सारे मेल पार्टनर भी डूंड़ते रह जाते हैं और तहसोचते हैं कि G-spot वहा होता है किया है और क्या मेरी female partner को है और यहां पे सवाल यह आ जाता है कि क्या सारी ओर्टों को G-spot होता है देखे बात तो यह है कि आज भी researchers इस पर research कर रहे हैं इस पर study कर रहे हैं और बहुत सरी फीमिल पार्टनर को इस मसल में कोई फीली नहीं होती कुछ फीली नहीं होता उनको इसमें कोई मजाय नहीं आता है वह यह female to female depend करती है कि वह जो क्लिटोरल मसल है वह कितना active है कितना काम करता है और यह female to female body पर depend करती है कि वह कैसे इस चीज़ को लेते हैं इसको लेकि इतना bother होनी वाली बात इसलिए नहीं होती अब हर फीमेल पार्टनर का जो क्लिटोरल मसल होता है वह सेम नहीं होता सेम साइज का नहीं होता तो इसलिए किसी को आप मैं दूर्ट का जो स्टिमूलेशन की को एक्सटरा जाधा स्टीमूलेशन से जैद्य कैसी को एंट्रिटृटरल स्टिमूलेशन से जाधा चाहिए तो उनको इंटर्णल कुछ मैस नहीं हो था अगर आप D-Spot को ढूद रहे हो तो एक चीज में बतादो दोस्तों फीमेल पार्टर को संतुष्टी देने के लिए इनको स्टिमूलीट करने के लिए एक लातना क्लेट ही जो मसल है बाहर का मतर का दाना वही काफी है इंटर्नल आपको इतना सर्च करने की जरुएत नहीं पड़ती अल्लेस कि आप एकसेसिफ कुछ डून रहे हो या चाहा रहे हो और इस पर आज भी स्टडी हो रही है आज भी रिसरच हो रहा है कि यह फीमेल टू फीमेल कितना वैरी करती है वीडियो कर पसंद आया हो तब पीस वीडियो को लाइक करे शेर करे एंट दो सब्सक्राइब आज सो इस टाइप आप वीडियो तो मैं चानल थांक यू बावाई